हमारे चैनल पर एक वीडियो आया था कि जिसमें आप अपना जो लोन है Shishu Mudra Loan, उसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। उसका प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है, इजी है। इसको आप अपने घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको पचास हज़ार रुपये का लोन मिल जाता है और ये पैसा इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद ही आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। केवल और केवल दस या बीस मिनट के अंदर ये पैसा आपको मिल जाता है। तो इसकी जो ईएमआई बनती है वो सोलह सौ इकतीस रुपये की बनती है अगर आप छत्तीस महीने के लिए इस लोन को लेते हैं, यानी कि छत्तीस महीने में आपको इस लोन को रीपेमेंट करना होगा। ईएमआई बनेगी इसकी सोलह सौ इकतीस रुपये। तो ये इसका जो प्रोसेस है मैंने अपनी वीडियो में कंप्लीट बताया है आपको, लेकिन फिर भी आपके कमेंट आते हैं कि हमें इसको अप्लाई करने में समस्या का सामना करना पड़ रहा है। अलग अलग आपकी क्वेरीज हैं, अलग अलग आपकी समस्या है, तो उन का जो है हम रिप्लाई करेंगे इस वीडियो में और फिर से इस प्रोसेस को बारीकी से समझते हैं कि किस तरीके से इसका अप्लाई करना होता है। ये एक कस्टमर की एप्लीकेशन है जिसका स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए loan account number, application number, applicant name और यहाँ पर देखिए और online disbursement is complete, please check your account number. तो यहाँ पर अकाउंट नंबर दिया गया है और लोन अकाउंट नंबर दिया गया है इसमें और एप्लीकेशन नंबर और एप्लीकेंट का नेम है। तो लोन अमाउंट है टोटल पचास हज़ार और जो डॉक्यूमेंट्स और चार्ज वगैरह जो फीस कटी है इसमें ग्यारह सौ इक्कीस रुपये और स्टाम्प ड्यूटी फीस है दो सौ रुपये। और यहाँ पर देखिए net amount credit your saving account, तो जो टोटल अमाउंट इनके खाते में क्रेडिट किया गया है वो है अड़तालीस हज़ार छः सौ उनासी रुपये। तो ये लोन बिल्कुल ऑनलाइन अप्लाई आप कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रोसेस को एक बार बारीकी से समझते हैं, उसके बाद आपके जो कमेंट हैं उनका भी रिप्लाई करेंगे इसी वीडियो में आपको क्या क्या एरर देखने को मिला। इसको अप्लाई करने के लिए आप जाएंगे गूगल पर और गूगल पर सर्च करेंगे Shishu Mudra Loan. तो चलिए हम यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुके हैं और यहाँ पर गूगल पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे Shishu Mudra Loan और उसके बाद यहाँ पर यूनियन बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट आएगी डिजिटल Shishu Mudra Loan, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर एक लिंक देखने को मिलेगा, ये इस लोन के बारे में थोड़ा डिटेल डिटेल्स में बताया गया है, पर्पस वगैरह, डॉक्यूमेंट्स, फीस वगैरह क्या है। तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा to online apply, click here. ये नीचे और भी बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, लेकिन हमें सिर्फ अप्लाई करना है लोन। तो यहाँ पर देखेंगे to online apply for digital Shishu Mudra loan, इस पर क्लिक किया हमने। अब यहाँ आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। तो दो ऑप्शन है आपके सामने, न्यू एप्लीकेशन है और एक है इनकम्प्लीट एप्लीकेशन। तो न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद इसको स्क्रॉल करते हुए जाएंगे नीचे और यहाँ पर देखिए एक्सेप्ट एंड प्रोसीड पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर इस बटन पर क्लिक करेंगे। एक्सेप्ट एंड प्रोसीड करने से पहले आपको सभी चीज़ें ध्यान से पढ़ लेनी है। यहाँ पर आपको अपना खाता नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालनी है, जो भी डेट ऑफ बर्थ आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड है आपके पैन कार्ड या आधार कार्ड में, डीओबी और आधार कार्ड आप सॉरी बैंक अकाउंट नंबर और डीओबी डालेंगे और उसके बाद फेच ओटीपी पर क्लिक करेंगे, ओटीपी डालेंगे तो आपके सामने आपकी एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर आ जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप रखेंगे या इसको कहीं पर लिख करके रख, रख लेंगे। उसके बाद प्रोसीड, प्रोसीड करने के बाद थोड़ा वेट करेंगे। देखिए आपके सामने दो डिटेल्स हैं, एक तो डेमोग्राफिक है, उसके बाद जिसमें आपका PAN card number, Aadhaar number और आपका जो है डेट ऑफ बर्थ वगैरह आ गई। यहाँ पर आपको मैरिड अनमैरिड जो है वो चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर एक एड्रेस का बटन, एड्रेस में दो चीज़ें जो है कवर है इसमें, एक तो है कम्युनिकेशन एड्रेस है, एक है एडिशनल कस्टमर डिटेल। तो यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस डाल देंगे यहाँ पर अपना, और यहाँ पर देखेंगे एडिशनल कस्टमर डिटेल, यहाँ पर जो भी चीज़ें मांगी गई हैं आपसे, academic qualification, social category, father husband name क्या है, मदर नेम क्या है, और असिस्टेंट ऑब्टेन फॉर्म, यहाँ पर आपको सेल्फ पर क्लिक करना होगा। बाई ब्रांच वगैरह नहीं करना, आपको सिर्फ सेल्फ पर क्लिक करना होगा, जैसे यहाँ पर देखा गया है असिस्टेंस ऑब्टेन फॉर्म। उसके बाद डिटेल सभी डालने के बाद ओके पर क्लिक कर देंगे। जो कोई भी डिटेल है इसको भरने के बाद आप चेंज नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है, जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी सेंड किया गया है, तो वो ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे। ध्यान रहे आपके आधार कार्ड के साथ जो भी नंबर लिंक है उस पर ओटीपी सेंड किया गया है, वो ओटीपी यहाँ पर डालकर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो चलिए ओटीपी डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई पर हम क्लिक कर देंगे। ओटीपी डाल दिया है, वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो डिटेल एक बार सही तरीके से भरेंगे और इस प्रोसेस को सही तरीके से फॉलो करेंगे तो आपका जो देखिए वीडियो कंप्लीट देखिएगा, इस वीडियो में एक एक चीज़ मैं बताने वाला आपको। देखिए डिटेल सक्सेसफुली डिटेल आपकी ऐड हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए लोन डिटेल आ चुकी है। अब यहाँ पर देखेंगे आप एवरेज सेल्स, इसको आप ऐसे ही रहने देंगे, इसको आपको नहीं छेड़ना। Annual sale last one year और average sale for last six month. यहाँ पर लोन अमाउंट है, यहाँ पर लिख देंगे आप। ये जिस तरीके से इसको स्क्रॉल मैं कर रहा हूँ, यहाँ पर आगे पीछे कम बढ़ती कर सकते हैं, तो इस हिसाब से आपका लोन अमाउंट सेट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर पूरा पचास हज़ार कर देना है इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए पचास हज़ार कर दिया हमने। उसके बाद यहाँ पर रीपेमेंट पीरियड मंथ, यानी कि आप कितने महीने में इस लोन को रीपेमेंट करना चाहते हैं, तो मिनिमम चौबीस मंथ है और मैक्सिमम छत्तीस मंथ है। तो आप यहाँ पर टाइप भी कर सकते हैं और इस तरीके से इसको आगे पीछे करेंगे तो ये मंथ या ड्यूरेशन जो है आपकी सेट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आप, आपकी ब्रांच आ गई है, यहाँ पर टर्म्स कंडीशन के एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पर जो जो भी टर्म्स कंडीशन है उसके बाद सबमिट और ओके पर क्लिक कर देंगे। फिर थोड़ा वेट करेंगे अब यहाँ पर ओके पर क्लिक करके डिटेल आपकी सेव हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है, अगर आपके जीएसटी नंबर आपके पास है तो यस करेंगे और नहीं है तो नो पर क्लिक कर देंगे। तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो जीएसटी नंबर डालकर डिटेल उसकी यहाँ पर डाल देंगे, और अगर जीएसटी नंबर नहीं है तो आप यहाँ पर नो वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो जिस कस्टमर का मैं ये अप्लाई कर रहा हूँ उस पर जीएसटी नंबर नहीं है तो हम नो पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर लोकेशन ऑफ बिजनेस, बिजनेस की लोकेशन क्या है, कमर्शियल, कमर्शियल रेसिडेंटल, तो हम यहाँ पर कमर्शियल रेसिडेंटल कर लेंगे। उसके बाद address line one, address line two, village city, उसके बाद state, pin code, business premise own rented, यहाँ पर रेंटेड, एक्सपीरियंस, यहाँ पर बिजनेस को कितने साल हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर सेक्टर कैटेगरी क्या है, सब सेक्टर कैटेगरी क्या है आपकी, यहाँ पर आप चूज करेंगे। उसके बाद पर्पस ऑफ लोन, और ये सभी डिटेल डालने के बाद यहाँ पर हम देखेंगे लाइन ऑफ एक्टिविटी। तो ये सभी डिटेल डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। ये डिटेल आपको ध्यान से भरनी है। और चलिए आप यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आप चूज़ करना चाहें वो यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। डिटेल डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे और फिर से कहेगा कि आपको इसको सबमिट करने के बाद चेंज नहीं कर पाएंगे, ओके पर क्लिक करेंगे यहाँ पर। अब देखिए initiate live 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 lines check, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे रेड वाले बटन पर। इस पर क्लिक करने के बाद लाइव लाइन्स गेटवे सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपकी केवाईसी होगी। केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ टर्म्स कंडीशन दी गई हैं, उनको एक बार आप रीड कर लेंगे और रीड करने के बाद आप आगे बढ़ेंगे इस प्रोसेस में। चलिए आपको ये चीज़ें दी गई हैं किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है केवाईसी करते टाइम। आप तो केवाईसी करते टाइम आपको ध्यान रखना है आपके चेहरे पर प्रॉपर लाइट होनी चाहिए, आपका चेहरा क्लियर दिखाई देना चाहिए कैमरे में, और उस कमरे में अगर कोई और बैठा है तो शांत रहे, आपको बोलना नहीं है, सिर्फ आपको अपनी सेल्फी जो है यहाँ पर अपलोड करनी होगी, उसके बाद वीडियो केवाईसी करनी होगी। तो देखिए यहाँ पर बिजनेस लोकेशन और उसके बाद है कैप्चर your selfie. तो यहाँ पर आप ये दोनों फ़ोटो अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे जिस कस्टमर के अप्लाई कर रहे हैं उस, उसका इस तरीके से अपने घर पर पे चेयर पे, चेयर हो या सोफ़ा हो तो कहीं पर भी बिठाकर इस तरीके से उसका फ़ोटो खींच लेंगे और उसके बाद आप सेल्फी उसकी चलिए फ़ोटो सही से खींचेंगे इस तरीके से। देखें यहाँ पर फ़ोटो क्लिक किया हमने इस कस्टमर का। अब यहाँ पर देखिए अगर फ़ोटो दोबारा अगर फ़ोटो अपलोड नहीं होता सही तरीके से तो दोबारा उसको रिकैप्चर कर सकते हैं। फ़ोटो को रिकैप्चर पर क्लिक करके इस फ़ोटो को दोबारा से आप क्लिक कर सकते हैं। ओके पर क्लिक किया, चलिए यहाँ पर फ़ोटो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए सेवन कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, फ़ोटो अपलोड हो चुका है। अब ये देखिए यहाँ पर सेल्फी लेनी है तो सेल्फी वाले कैमरे पर हम क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो सेल्फी लेंगे कस्टमर की। आप अपने केस में इसी तरह से सेल्फी लेंगे और प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए आपको वीडियो केवाईसी करनी होगी, तीस सेकंड की वीडियो केवाईसी होगी। आपके स्क्रीन पर चार डिजिट दिखाई देंगे अंग्रेजी में, वो आपको बोलने होंगे, अंग्रेजी में ही वो आपको बोलने हैं।
तो वीडियो केवाईसी करने के बाद, ये सभी चीज़ें करने के बाद आप जो है सबमिट कर देंगे और ये प्रोसेसिंग में थोड़ा टाइम लेगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहीं पर आपका जो ऑफ़र है वो एक्सेप्ट रिजेक्ट जो भी होता है वो यहीं पर होता है, मेन काम यहीं पर होता है। और एक बात और, आपके अकाउंट में इस लोन के अप्लाई करने से पहले तीन या तीन हज़ार या चार हज़ार रुपये होने चाहिए। और इसका जो टाइमिंग है वो सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े तीन बजे तक इस प्रोसेस को आप फॉलो करें तो हंड्रेड परसेंट आपका लोन अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगेगा, हम थोड़ा वेट करेंगे। तो इस तरीके से देखिए सेल्फी और बिजनेस जियो लोकेशन आपकी यहाँ पर ऑटोमेटिक फैच कर ली है इसने। अब यहाँ पर हमें सिर्फ सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो चलिए सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब आपके लिए ऑफ़र चेक करेगा। ऑफ़र चेक करने के बाद आपका लोन आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। थोड़ा सा प्रोसेस फॉलो करना होता है। देखिए देखिए यहाँ पर sorry eligibility check, you are not eligible for internal criteria, please contact the below branch for further processing. इस लोन को अप्लाई करते टाइम जो परेशानी लोगों को आती हैं वो वो कमेंट हमारे पास आते हैं, तो इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले इस लोन को अप्लाई करते टाइम आपके पास यूनियन बैंक में अकाउंट होना चाहिए और उस अकाउंट को आपके जो है सिक्स मंथ हो गए हों, यानी कि आपका जो अकाउंट है यूनियन बैंक में वो छः महीने कम से कम छः महीने पुराना हो और उससे ज़्यादा कितना भी पुराना हो वो चल जाएगा, लेकिन कम से कम छः महीने पुराना आपका खाता यूनियन बैंक में होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि आप जो है किसी भी बैंक के या कोई भी आपने ईएमआई पर कोई सामान परचेज़ किया है तो उसमें आप डिफ़ॉल्ट ना हो, ईएमआई आप समय पर पे कर रहे हो। और आपका जो पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, वो लेटेस्ट एड्रेस के साथ आपके बैंक अकाउंट में वो केवाईसी होनी चाहिए। और आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके बैंक खाते में और आपके आधार कार्ड में लिंक होना चाहिए, यानी कि जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड है वही आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए। और आपकी जो एज है वो 21 साल से ज़्यादा होनी चाहिए, कम से कम 21 साल या 21 साल से ज़्यादा आपकी एज होनी चाहिए। तो ये है इसकी टर्म्स कंडीशन। जब आप देखेंगे एक्सेप्ट एंड प्रोसीड का जो बटन आप यहाँ पर दिया गया है, इसको अप्लाई करने से यहाँ पर दिया गया है please read the instruction carefully before applying the loan, यानी कि अप्लाई करने से पहले आप केयरफुली इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ लें जो यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, और उसके बाद एक्सेप्ट एंड प्रोसीड पर क्लिक करिएगा। तो ये सभी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई। और इसके बावजूद भी अगर आपको कोई समस्या आ रही है इसको अप्लाई करने में तो हमारे पास कमेंट आए हैं, उन कमेंट का मैं आपको रिप्लाई दे देता हूँ कि किस किन किन समस्याओं का आपको सामना करना पड़ता है। तो इसमें liveness problem what can I do, या इस तो लाइवनेस प्रॉब्लम जो अभी आपको आती होगी तो उसमें आपके अकाउंट में तीन हज़ार रुपये होने चाहिए और इसका जो समय है वो साढ़े नौ बजे से साढ़े तीन बजे तक आप इसको अप्लाई करें बैंकिंग टाइम में जब बैंक ओपन हो, उसके बाद आप इसको अप्लाई कर सकते हैं।
और उसके बाद है यहाँ पर देखिए मेरा Aadhaar card is not registered with your bank linked account लिखा लिख रहा है, जबकि मेरा आधार लिंक है, पैसे भी आधार से निकालता हूँ। तो देखिए आपका जो आधार लिंक है वो बात अलग है, लेकिन आपको जो आधार कार्ड है वो लेटेस्ट जो है आपके बैंक अकाउंट में लिंक होना चाहिए और आपका पैन कार्ड भी लिंक होना चाहिए। एक बार बैंक में जाकर संपर्क करना पड़ सकता है आपको। और यहाँ पर देखिए कमेंट है, भाई बैंक स्टेटमेंट मांग रहा है लास्ट सिक्स मंथ कैसे अपलोड करें। तो अगर देखिए आपका अकाउंट छः महीने पुराना नहीं है तो आपसे बैंक स्टेटमेंट मांगेगा तो आपको छः महीने बाद इस लोन के अप्लाई करना चाहिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर C B C data mismatch दिखा रहा है। तो देखिए आपकी डी ओ बी आपके आधार कार्ड में कुछ और है और आपके बैंक में आपकी डी ओ बी कुछ और है, तो उनको मैच कराइए। आपके जो आधार कार्ड में डी ओ बी है, पैन कार्ड में है, आपके बैंक खाते में भी वही डी ओ बी होनी चाहिए। तो आपको इसको मैच करके बैंक में जाकर मैच करनी चाहिए, आपकी के वाई सी करनी चाहिए आपको। तो सिविल ज़ीरो है, सिविल ज़ीरो है कोई बात नहीं है, लेकिन आप अगर पहली बार इस लोन के अप्लाई कर रहे हैं तो आपका अकाउंट छः महीने पुराना हो और इसमें तीन या पाँच चार हज़ार रुपये आपके अकाउंट में होने चाहिए, तो आप इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो भी प्रॉब्लम आपको आती हैं तो सबसे पहले आप इन चीज़ों को फॉलो करें जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। देखिए बैंक के साथ आपका Aadhaar card PAN card link होना चाहिए, आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड के साथ और बैंक के साथ एक ही मोबाइल नंबर वो लिंक होना चाहिए। आपकी डीओबी आपके जो बैंक में है और आपके पैन कार्ड में है वो मैच होनी चाहिए। लेटेस्ट एड्रेस जो आपका आधार कार्ड में आपने अपडेट करा है वो आपके बैंक में अपडेट होना चाहिए। और अगर आपका Liveliness Chek फेल हो जाता है तो आपको फिर से उसको अप्लाई करना है कुछ दिन के बाद वेट करके। और अगर फिर भी नहीं होता है तो आपके अपने ब्रांच से बदल करके अपना मोबाइल नंबर चेंज करके ब्रांच में उसके बाद दोबारा से अप्लाई करना चाहिए कुछ दिन बाद। तो ये सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और अप्लाई करते टाइम आपके जो अकाउंट है उसमें तीन या चार हज़ार रुपये कम से कम होने चाहिए अप्लाई करते टाइम। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। Thanks for watching.